प्रयास हुआ, मोदी जी ने लाल किले की प्राचीर से का, कि हम देश की जंता एक फेशला करें, कि गुलामे की सारी निसानियों को इस देश से उखाड कर फैकेंगे, इस देश की जंता ने एक सामूहिक इंफियारिटी कॉंप्लेक्स हिन बाव से ग्रसित होने की जरूरत नह सकता है, और हर कदम पर कॉंग्रेस ने भी रोदे है, हमने राचपत, जो पंचम जोर्ज के आने पर जिसका नाम रखा गया था, पंचम जोर्ज के आने पर राचपत का नाम बदल कर, क्यूंकि हम डेमोक्रसी में है, नागरिकों के कर्तवे से ही देश का बला हो सकता है, उस बनाने का काम किया, एक भव्य संसत के अंदर 21 सदी भारत का लोक तंत्र का मंदीर बनाने का काम किया, कॉंग्रेस ने इसका भी बहिसकार किया, हमने तै कि सोमनात के मंदीर को सोने का बनाएंगे, इसका भी उन्होंने विरोध किया, हमने केदार धाम और बदरी धाम को पु न्याय दंड के प्रतिक पवित्र सेंगोल को लोगसभा में प्रस्तापीत किया इसका भी विरोध किया और जब हम राम लल्ला का मंदिर बनाने गए तो कॉंग्रेस ने उसका भी वहिस्कार कर दिया भाई और बेनो साड़े पांच सो साल से करिब करिब राम भगवान राम लल्ला अपमानी तवस्ता में जीते थी आजादी के 75 75 साल हो गए टेंट में बेठे हुए राम लल्ला हगारो करोडों लोगों के दिल में एक टीस होती थी करोडों राम भक्त सिस्किया लेते थे और एक दिन अधालत का फैसला आया सांति पुर्म तरीके से मोधी जीन ने इसका भूवी पुजन किया और 22 जनवरी 2024 को मनोहरी राम लल्ला के शरूप में प्राण पुरकर प्राण प्रतिष्टा करने का काम भी मोधी जीन और दक्सीन से लेकर उत्तर जक और पुरब से लेकर पस्चिम तक और दुनिया भर में करोडों आस्तावान सन्मान के साथ ये द्रस्य देखकर आँख में आसुओं के साथ भावी बोर होते हुए मैंने भी दिखाए मित्रों करोडों लोगों ने जिसके लिए हमेशा संकल्प लिया लाखों लोकों ने बलिदान दिया वो सवा 500 साल की लडाई का अंद नरेंद्र मोदी जी के सासन में हुआ और देश को पुनदी इनको ये मंदीर पत्थर से बना हुआ प्रभुश्री राम का मंदीर लगता है मैं ऐसा कहता हूँ कि आजाद तो देश 75 साल पहले हुआ था देश के अंदर प्राणपूर्णे का काम नरेंद्र मोदी जी ने अब किया है ये देश भारत ये परंपराओं से चलना चाहिए बारत की संस्कूर्थी के आधार पर चलना चाहिए ये देश भारत के स्वक के आधार पर चलना चाहिए हमारी बासाओं का सनमान करते हैं तो विरोध करते हैं हमारी संस्कूर्थी का सन्मान करते हैं तो विरोध करते हैं हमारी परंपराओं का सन्मान करकर सेंगोल को प्रस्तापित करते हैं तो विरोध करते हैं उनका कामी ही है और सबको असर होता है ऐसा क्यूं करते हैं मुझे नहीं होता है क्योंकि जिनके मुलही इटली में हो वो इस देश के परंपराओं का सन्मान नहीं कर सकता है अपेक्सा रखने ही ठीक नहीं है मित्रो धेर सारे ऐसे काम करें सिये लाकर पाकिस्तान और बंगलादेश से जो अनेक हिंदू सरनार्थी आये थे बहुत सरनार्थी आये थे जैन सरनार्थी आये थे उनको नागरिक्ता देने का काम भी नरेंद्र मोधी जिने किया वर्सों से इस देश में त्रिपल तलाक होने के कारण मुसलिम माताओ बेहनों के साथ अन्याय होता था तिपल तलाक की अन्याई कानून को भी समाप्त करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया सरदार पठेल, मौलाना अजाज और जवालाल नहरू, राजेंदर प्रसाद ये सभी कह कर गए थे इस देश में समान नागरिक कानून होना चाहिए, UCC होना चाहिए UCC नहीं लाते थे, क्योंकि मत बैंक की चिंता थी, उत्राखन सरकार ने देश में पहला राज्य बना भाजपा का जो UCC लेकर आया, Common Civil Code के लेकर आया, मित्रो, कई सारे एतियासी काम मोदी जी ने किया हमारे हाँ, तीन बड़े हॉट स्पोट हुआ करते हैं, कस्मीर, वामपन्ति उग्रवादी, छेत्रा और नॉर्थ इस्ट, ये तीनों हॉट स्पोट हुआ आतंकवाद और उग्रवाद के पती, जीरो टॉलरंस की नीती के कारण, आज बहुत अच्छी स्थीती हैं मैं 2004 से 2014 में हिंसक गटनाए 33,000 हुई थी, अब सिर्फ 8,000 हुई हैं और नागरिकों की मृत्यू 11,000 हुई थी, अब 2600 हुई है, पूरे तिनोंक्षेत्रों के अंदर स्थान्ती करने का काम नरेंद्र मोदी जी के नित्रुतों में हुआ, मित्रों कोरोना आया, कोरोना आया, तब मैं देश का गुरू मंत्री था, आज भी हूँ उस वक्त, पूरा दुनिया चिंता करता था, कि भारत क्या होगा, हम सब जानते हमारी हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर इतना अच्छा नहीं था, कि हम इस संकट का सामना कर पाए वो अपने देश की चिंता नहीं करते थे, हमारी करते थे, हमारे प्रती अच्छे भाव से ही करते थे, परन्तु जब कोरोना समाप्त हुआ, तब सिती उल्टी हुओ गई, उनके आस्तिती नहीं समली, हमारे यहां 130 करोड लोगों को दो-दो ठीका टेकनोलोजी का लेने में, मैंने बुला हमारे यहां तो भी टीका लगता है, पांची मिनिट में मोदी जी की हस्ती फोटो के साथ सर्टिफिकेट मोबाइल पर आजाता है, 130 करोड के देश में, कहीं लाइन नहीं, कहीं धक्का मुक्की नहीं, कुछ नहीं, मोदी जीने कॉफी भी पिलाया और टिका भी लगा दिया, और इसमें भी इन्होंने विगन कर, राहुल बाबा ने कहा, टिका मत लगा ही हो, यह तो मोदी टिका है, जनता उनकी सुनती नहीं हम सबको मालूम ने, सबने टिके लगा है, फिर रात को अंधरे में जाएकर एक बार वो खुद भी टिका लगा क रहा गए है, अरे सर्म करो, सर्म करो, कौरोना जेसी स्तिती में भी आप डेस में एक मत नहीं रख सकते हो, किस प्रकार का रातनितिक दल हो, मिटरो कोरोना के खिलाफ हम लड़ाई जिते, इसका कारण कई लोग मुझे पूदते हैं, कई लोग किते हैं Munderland, जिते, दॉक्ट कोरोना के खिलाब भारत विश्व में सबसे अच्छा प्रदीशन कर पाया इसका एक मात्र कारण है कि पूरी दुनिया में कोरोना के खिलाब सरकारे लड़ी यहां कोरोना के खिलाब सरकार के साथ-साथ 130 करोर की जनता ने भी लड़ाई है लाल बादूर शास्त्री के बाद मैंने अईसा पहला प्रदान मंत्री जी घा, जिसके एक कॉल पर काल हम जनता कर्फिव करेंगे, कोई घर से बाहर नहीं निकलेगा और पूरे देश के अंदर सब लोग घर के अंदर रहे, कोई सरकारी ओरर नहीं था और मोधी जी का सन्मान किया थाली बजाना का थाली बजाई दिया जलाना का या दिया जलाया और इससे सामुईक लड़ाई का मन पैदा करकर कोरोना के खिलाप सेल्फ डिसिप्लिन जनता की लड़ाई की सुझनित्रुत नरेंद्र मोदी जी ने कर रहे कहते रहे कि ठाली बजाने से कोरोना भागेगा दिया जलाने से कोरोना भाजेगा भागेगा वामपंटी विचारदारा और उसके प्रभावित घरसित सभी रादनितिक दर्म बोलते रहे मोदी जी ने सिद्ध कर दिया कि जनता की ताकत को ऐसे नुक्सों से ही ऐसे परंपराओं से ही साथ में लिया जा सकता है और सरकार की लड़ाई को जंता की लड़ाई बना कर ही इस पर